नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम आज का मुद्दा में। राजनीति चेहरों की हो चली है, लेकिन राजनीति के उन चेहरों में महिलाओं को तलाशेंगे तो उंगलियों पर ही उन्हें गिना जा सकता है। इसका कारण क्या है? क्या वो घिसा पिटा सा जुमला कि महिला ही महिला की दुश्मन है, या फिर महिलाएं राजनीति में आना ही नहीं चाहती? आरक्षण क्या एकमात्र जरिया है कि 33% आरक्षण उनको दे दिया जाए और उनकी भूमिका बढ़ा ली जाए? क्यों नहीं आधी आबादी के बारे में सोचा जाता कि उनको भी नेतृत्व दिया जाना चाहिए, उनकी भी भूमिका तय होनी चाहिए।
क्या नाम है आपका?
डिम्पल त्यागी।
डिम्पल जी, ये बताइए कि 2019 का चुनाव नज़दीक है, इसमें कौन सी सरकार आनी चाहिए?
जी। जैसे कि मोदी की सरकार है, मोदी ने बहुत सारे वादे किए थे कि हम 15 लाख रुपए आपके खाते में आएंगे, ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो अपने वादों पर खरे नहीं उतरे हैं। उन्होंने कुछ भी ऐसा कोई विकास नहीं किया जिससे कि हम लोगों का विकास हो। उन्होंने महिलाएं भी इस सरकार में सुरक्षित नहीं है। हम चाहते हैं कि पहले समाजवादी पार्टी में महिलाएं सुरक्षित थी और आगे भी हम ये चाहते हैं कि वो सुरक्षित रहें और हम चाहते हैं कि वही सरकार हमारे आगे 2019 में आए। जैसे कि उन्होंने बहुत सारी योजना चलाई थी समाजवादी पार्टी ने, जैसे कि कन्या विद्याधन है, विधवा पेंशन है और 100 डायल है, एम्बुलेंस, सड़कों का निर्माण, बहुत सारे। वह गरीब और असहाय लोगों की मदद करते हैं और वह नौजवान किसानों की पार्टी है। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। और जैसे कि आज आप देखिए कि समाज में बहुत सारे भ्रष्टाचार और गुंडागर्दी चरम सीमा पर है और हम आगे ये चाहते हैं कि 2019 में भारतीय समाजवादी की सरकार बने।
मेरा नाम सोनिया प्रजापति है।
ये 2019 का चुनाव तैयार है, इसके लिए सरकार की कौन सी सरकार आनी चाहिए?
देखिए, 2019 का चुनाव हमारे सर पर है और हम तो यही चाहते हैं कि जो बीजेपी की सरकार है वो दोबारा आनी चाहिए। मोदी जी दोबारा से प्रधानमंत्री बनने चाहिए ताकि हमारे समाज में जो भ्रष्टाचार चल रहा था वो ख़त्म हो जाएगा बिल्कुल पूरी तरीके से। उसमें जो है मोदी जी का दोबारा आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
क्यों, विकास की क्या वो है उनकी?
विकास, पहले जिस तरीके से महिलाएं घर से बाहर नहीं जाती थी, कुछ नहीं होता था, कोई परेशानी होती थी, भ्रष्टाचार इतना होता था कि कहीं भी किसी गरीब आदमी की सुनवाई नहीं होती थी। आज हमने देखा मोदी जी के आने से हर एक गरीब आदमी को इतनी सहायता मिल रही है, इतना वो विकास हो रहा है कि जो है जिस आदमी को वाकई में ज़रूरत है विकास की या जिस आदमी की जो परेशानी है वो बिल्कुल हर तरीके से पूर्ण हो रही है।
क्या नाम है आपका?
भावना चौधरी।
ये बताइए, 2019 का चुनाव तैयारी पे है, आने वाली सरकार कौन सी होनी चाहिए?
वैसे कायदे के अनुसार तो बीजेपी आनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो भी है योजना भी बहुत निकाली और जितनी भी हैं हमारी बहन है, बेटी हैं, माँ हैं, जितनी भी हैं, इसमें हमें आराम भी मिला, क्योंकि दिन में रात में अब कहीं भी जा सकते हैं, हम कहीं भी आ सकते हैं, कोई भी कोई परेशानी नहीं है किसी भी तरीके की।
जैसे विकास के बारे में।
विकास भी बहुत करा, सफाई हर शहर में। यानी पहले जाते थे, बारिश होती थी तो जो है नाले में इतनी गंदगी थी क्या पानी पास नहीं होता था शहर का। अब जो है सफाई इतनी हो रही है कि हर नाला, हर शहर, हर गली सफाई के अंदर सही है। मंदिरों में भी, मस्जिदों में भी बहुत अच्छी तरीके से सफाई चल रही है इस टाइम।
देश की राजनीति में क्या चाहती हैं महिलाएं?
हाँ जी, देश की राजनीति में तो यही है कि हम लोग बहुत खुश हैं मोदी जी से। मोदी जी ने हमें गैस सिलेंडर दिए हैं, हम सबको इतनी सुविधाएं दी हैं और हम तो उन्हीं का पूरा सहयोग देंगे, उन्हीं के साथ हैं।
चुनावी मौसम में कैसा है महिलाओं का मिजाज?
बहुत अच्छा है जी, हम सब तो बहुत खुश हैं और हम तो यही हैं कि हम तो बस मोदी जी के ही हैं और उन्हें ही हम वोट देंगे।
महिलाएं राजनीति में चाहती हैं अपनी सक्रियता, आगे बढ़ना चाहती हैं?
हाँ जी बिल्कुल, महिलाएं तो बहुत ज़्यादा चाहती हैं, हमें आगे ही बढ़ना है और हम तो यही चाहते हैं कि हम और भी ज़्यादा आगे से आगे आएँ।
यही सवाल जब सीएमएन की टीम ने देश की महिलाओं से पूछा कि आखिरकार राजनीति से उन्हें क्या अपेक्षाएं हैं और क्या उनकी भूमिका रह सकती है राजनीति में, तो क्या कहा उन्होंने, आइए जानते हैं।
क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम सोनिया है।
सोनिया जी, देश की राजनीति में क्या महिलाएं चाहती हैं?
देखो भैया, हम आगे बढ़ना चाहते हैं और मतलब अच्छा हो रहा है। इस पहले की जो वो थी सरकार, उसने कोई अच्छा काम नहीं किया, मतलब इतना अच्छा नहीं किया जो आज मोदी जी की सरकार में हो रहा है। जैसे महिलाओं को बहुत सम्मान मिल रहा है, गैस वगैरह और लाइट, काफ़ी अच्छा सा महसूस हो रहा है पहले से।
अच्छा, आगामी चुनाव है तो चुनावी मौसम में महिलाओं का मिजाज कैसा है, क्या चाहती हैं महिलाएं?
अच्छा, बढ़िया रहेगा भैया। हम तो चाहते हैं कि हम आगे मतलब भाग हिस्सा ले, महिलाओं को भी आना चाहिए।
अच्छा, महिलाएं राजनीति में अपना करियर चाहती हैं, सक्रियता दिखाना चाहती हैं?
जी बिल्कुल, बिल्कुल चाहती हैं, बढ़ चढ़ के चाहती हैं। मैं तो चाहती हूँ कि भाई महिलाओं को अच्छी तरह से आगे आना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए।
मैं आपका जूही जी, देश की राजनीति में क्या कहती हैं महिलाएं?
जूही। अच्छा हो रहा जब से मोदी आए हैं और सब जगह मतलब गैस चूल्हे गांव में सुविधा आई है, लाइट वगैरह आई है जब से। अन्य पहले चूल्हे जलाती थी, हाँ, और ये जो पहले ये गलत काम होते ये थोड़ा कम हो चुके हैं और आगे भी अच्छा होएगा जो मोदी सरकार आएगी। और जैसे अभी ये पहले जो सरकार थी इनमें बहुत गलत काम हो रहे थे और ये बहुत ही अजीब सा हो रहा था। और ये जैसा मारपीट है,
अच्छा, चुनावी मौसम में कैसा है महिलाओं का मिजाज आगामी चुनाव में?
बढ़िया हो रहा, मतलब बढ़िया हो रहा है और आगे भी बढ़िया होना चाहिए। हमारे इसमें महिला आगे बढ़े और महिलाओं को अच्छा और कोई काम मिले तो अच्छी बात है, मतलब
अच्छा जूही जी, महिलाएं राजनीति में चाहती हैं कि अपनी सक्रियता आगे बढ़ना चाहती हैं?
बिल्कुल बढ़नी चाहिए और अच्छा होना चाहिए मतलब।
देखा है, मेरा इतना कहना है कि चुनावी मौसम में महिलाओं के बिना कोई सहयोग नहीं होता है, तो फिर क्यों सरकार में महिलाओं को सहयोग नहीं दिया जाता है? जैसे कि प्रियंका गांधी के आने से सरकार चुनावों में उसका सहयोग बढ़ गया था, तो मतलब उसी तरह महिलाओं को भी सहयोग देना चाहिए। हर
क्या नाम है आपका?
मनीषा चौधरी।
देश की राजनीति में क्या कहती हैं महिलाएं?
बस हमारी यही राय है, जितनी भी हम जनता है, हमारी जितनी भी महिलाओं का यही है कि ये जो हमारे आतंकवाद जो फैला हुआ है पुलवामा में, जो ये काम हुए हैं, कि अगर हमारी जो ये सरकार है मोदी जी की, अगर ये हमारे शहीदों के लिए कुछ करती है तो हिंदुस्तान की जो महिलाएं, भारत की महिलाएं उनके साथ खड़ी हैं।
चुनावी मौसम में कैसा है महिलाओं का मिजाज आगामी चुनाव है?
और भाई यही है कि अगर वो हमारी सरकार है नरेंद्र मोदी जी कुछ करते हैं तो हमारी जो महिलाएं हैं वे नरेंद्र मोदी जी के साथ खड़ी हैं, और अगर वो इनके साथ नहीं करते तो फिर तो कुछ कहा ही नहीं जाता। लेकिन इंसाफ मिलना चाहिए और नरेंद्र मोदी जी के साथ सभी खड़े हैं। अगर ये जो हमारे देश के लिए करते हैं, जो इतने हमारे शहीद हुए हैं उनके लिए नरेंद्र मोदी जी करते हैं कुछ, तो उनके लिए हम तैयार हैं।
अच्छा, महिलाएं राजनीति में चाहती हैं अपनी सक्रियता?
जी हाँ, महिला राजनीति में यही चाहती हैं कि महिला भी राजनीति में आए, अपना एक संगठन बनाए और महिला भी किसी से कम नहीं है। और दूसरी बात ये कि नरेंद्र मोदी जी बहुत ही मतलब सच्चे और अच्छे ईमानदार हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, और उनके लिए हम वो चाहते हैं कि भाई हमारे नरेंद्र मोदी जी ही रहें।
मैं यार संजय।
तो कुछ ने कहा कि वे खुश हैं और कुछ ने कहा कि अब भी ज़रूरत है कुछ परिवर्तन की राजनीति की नीतियों में। आखिरकार राज कर रही एक सरकार किस तरह से कुछ नीतियों को लागू करती है और वो धीरे धीरे पहुंचती हैं हमारे आम जीवन में। आम जीवन यानी कि सुबह से लेकर शाम तक का वो जीवन जब आप अपने दिन भर की गतिविधियों से होकर गुजरते हैं और उसमें ढूंढते हैं कि सरकार ने आखिर आपके साथ क्या सहयोग किया। इस बारे में जब और सवालात किए गए इन महिलाओं से तो देखिए उन्होंने क्या कहा कि उनके जीवन पर इस राजनीति का आखिर असर क्या है।
क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम है नसरीन अंसारी।
हाँ नसरीन, क्या कहना चाहती हैं देश में महिलाओं की भूमिका पर?
देखिए, देश हमारा जो ये देश है, इसमें महिलाओं की भूमिका जो है वो बहुत ही निम्न स्तर पर है और पहले से ही देखा जा रहा है कि यहाँ पर भूमिका जो महिलाएं हैं उनको भी एक प्राथमिकता नहीं दी जाती है। जैसे कि हमारी सरकार, कभी भी हमारी सरकार को आप देख लीजिएगा, बिना महिलाओं के वो आगे नहीं आ सकती है। इसलिए हमारी सरकार को होना चाहिए कि महिलाओं की प्राथमिकता रखते हुए उनको आगे बढ़ने के लिए सहयोग करना चाहिए, तभी हमारी सरकार जो है आगे बढ़ेगी।
प्रियंका,
जी, जैसे कि कांग्रेस सरकार में प्रियंका गांधी जी जो हैं, उन जब तक वो नहीं थी तब देख लीजिए उसकी स्थिति, अब जैसे ही वो आई हैं उसमें जो है उसका माहौल चेंज हो गया है और लोग उसको पसंद भी करते हैं और आगे जो है आने के लिए वो महिलाओं को उत्साहित कर रही हैं सरकार के लिए और सहयोग के लिए, तभी जो है कांग्रेस जो है वो आगे बढ़ रही है और आगे बढ़ेगी भी, जैसा कि लग रहा है।
पिछली सरकार में महिलाएं सुरक्षित थी या इस सरकार में?
देखिए, महिलाएं तो ना तो तब सुरक्षित थी और ना ही महिलाएं अब सुरक्षित हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा जो सहयोग है सरकार का महिलाओं के प्रति वो होना बहुत ज़रूरी है, वरना जो है महिलाओं की जो एक स्थिति बनी हुई है वो बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति है। आप देख लीजिए रोज़ ही क्राइम बढ़ रहे हैं महिलाओं के प्रति, कहीं कुछ हो जाता है, कहीं कुछ हो जाता है, उन्हें इंसाफ मिलता ही नहीं है और इंसाफ के लिए वो दर दर भटकते रहते हैं। इसलिए सरकार को होना चाहिए कि महिलाओं के लिए अपनी सरकार में भागीदारी रखें और उनको आगे आने के लिए प्रोत्साहित करें।
मेरा नाम प्रिया है और मैं बीए की छात्रा हूँ।
जी,
जिस प्रकार महिलाओं के बिना घर नहीं चल सकता, उसी प्रकार देश भी नहीं चल सकता। सभी क्षेत्रों में महिलाओं की बहुत ज़रूरत है। हर कार्यकर्ताओं के लिए महिला इग्नोर कर दी जाती है। जैसे कि हर राज्य में महिलाओं को इलेक्शन लड़ने के लिए इतनी उत्साहित नहीं करते, क्योंकि महिला है वो कहाँ से देश चलाएंगी। वो जेंट्स, हर चीज़ में जेंट्स को ही आगे रखा जाता है। मैं चाहती हूँ कि मैं या देश पूरा चाहता है कि महिलाओं को भी इलेक्शन लड़ाया जाए, विधायक, मंत्री, हर क्षेत्र में महिलाओं को खड़ा किया जाए। जिस प्रकार अगर आप ही बताओ, क्या पिछली सरकार में महिलाएं सुरक्षित थीं या इस सरकार में ज़्यादा सुरक्षित हैं? ये सवाल आपके ऊपर है कि आप जानते हो कि महिलाएं कौन सी सरकार में सुरक्षित थीं।
इसमें आपका क्या कहना है?
इसमें आप लोगों को क्या कहना है कि महिला कौन सरकार में सुरक्षित थी, इस सरकार में या पहले सरकार में?
आप क्या कहती हैं?
आप बताओ।
मेरा कहना यह है कि महिलाएं उस सरकार से ज़्यादा इस सरकार में ज़्यादा सुरक्षित थी। सुनी भी जाती है बातें, महिलाओं की आवाज़ को सरकार तक पहुंचाया जाता है और महिलाओं के लिए ख़ास तौर पे सरकार ने महिला बीजेपी महिला का एक संगठन बनाया है, जिसमें महिलाओं को आगे रखा जाता है। इसी प्रकार से जो संगठन बनाया है, हर क्षेत्र में महिलाओं को भी खड़ा किया जाए, विधायकी के लिए, प्रधान के लिए, सभी क्षेत्रों में।
हर पार्टी मेरा कहना ये है कि जैसा भी चुनाव दौरान चल रहा है, तो इस चुनावी दौरान में, इस चुनावी इसमें महिलाओं को मतलब महिलाओं को भी आगे करने के लिए थोड़ा सा वो करना चाहिए। जैसे कांग्रेस के लिए सोनिया गांधी को और प्रियंका गांधी को मतलब उसमें चुना गया, तो मतलब काफ़ी तरक्की हुई, जोश आया।
जोश।
इसी प्रकार हर पार्टी में महिला के लिए जैसे एमपी के लिए चुनाव के लिए टिकट देना चाहिए, विधायक के लिए चुनाव के लिए टिकट देना चाहिए, जिससे मतलब महिला और अच्छे तरह से कार्य कर सके और चुनाव के दौरान अच्छा हो सके और महिलाओं को भी मान सम्मान मिल सकता है। वैसे भी बीजेपी पार्टी ने महिलाओं की एक अलग संगठन बनाई है और उसमें जो तो से कार्य चल रहा है।
इसी मैं भी यही चाहती हूँ कि हर पार्टी में हर महिला को सम्मान दिया जाना चाहिए, टिकट देनी चाहिए।
महिलाएं इस सरकार में सुरक्षित महसूस करती हैं या पिछली सरकार में, पिछली सरकारों में?
वैसे तो मुझे ये लगता है कि इस पार्टी में ज़्यादा सुरक्षित है महिलाएं और हर बात सुनी जाती है महिलाओं की और उनको न्याय भी मिल रहा है। मेरा बस यही कहना है कि महिलाओं को सम्मान दिया जाना चाहिए, जिससे हमारा देश आगे बढ़ सकता हो।
जी जी जी।
अपना अधिकार।
महिलाओं को स्थान मिलना चाहिए, नहीं मिलना, क्या कहना है इसमें आपका?
अब बार बार फिर छीन लेना चाहिए, जो नहीं मिले चांटा मारो और छीन लो, आगे बढ़ो, गो अहेड।
पिछली सरकार के मुकाबले क्या कहना चाहेंगे? पिछली सरकार में महिलाएं सुरक्षित थी या?
पिछली सरकार बहुत बुरी सरकार थी, भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार, मुसलमानों को वो किया गया, किसी को भी सुरक्षित नहीं किया गया, ना मुसलमान को ना हिंदू को, किसी को नहीं। लेकिन मोदी जी एक बैलेंस लेके चल रहे हैं। उन्होंने वहाँ पे 3 तलाक मुद्दा वहाँ पे समाप्त करवाया, तो इधर सवर्ण को भी आरक्षण में दिया है। इस बात से मैं बहुत खुश हूँ और मैं चाहती हूँ बच्चों के लिए भी मोदी जी कुछ करें, बच्चों को आगे बढ़ाना है, वो पढ़ें, वही कल के कर्णधार हैं। अब देखिए मेरा प्राइमरी विद्यालय कूड़े के ढेर पर है, क्या नौनिहालों को हम वो कर सकते हैं? कूड़े के ढेर पे बच्चे बैठते हैं, मैं रोती हूँ, मेरी आंखों से आंसू बहते हैं कि मैं उनके लिए कुछ कर नहीं सकती हूँ। तो अगर मैं प्रशासन में आऊँ, कहते हैं पापा तैयारी कर ले PCS बन जा, मेरे होती नहीं है पढ़ाई वढ़ाई।
135 करोड़ के इस देश में एक मत होना शायद थोड़ा मुश्किल हो सकता है और ये बात इन महिलाओं से साफ जाहिर भी हो रही है। कुछ ने सीधे तौर पर समर्थन दिया कि वे मौजूदा सरकार से काफ़ी खुश हैं, उनकी नीतियों से काफ़ी खुश हैं और उनके द्वारा दी गई मूलभूत सुविधाओं से भी काफ़ी खुश हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर कुछ महिलाओं ने साफ तौर पर कहा कि बदलाव की ज़रूरत है, बेहतरी की ज़रूरत है और वो इसमें परिवर्तन लाने के लिए खुद भी पहल करने को तैयार हैं। यानी कि आने वाले चुनाव में शायद कहीं ना कहीं उनका मन भी यहाँ से उतर चुका है और इसीलिए उन्होंने कहा कि नोटा का अधिकार जो दिया गया है उसका भी वो विशेष इस्तेमाल कर सकती हैं।
देखिए सर, जैसा कि नई सरकार चुनी जाने वाली है तो हमारा तो सिर्फ एक ही वो है सरकार से कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए कड़े प्रबंध करे, जैसे कानून बनाए हैं जो अब चल रहे हैं उनका कठोरता से पालन करे। महिला सुरक्षा एक मेन मुद्दा है कि महिला सुरक्षा को लेकर सरकार कड़े से कड़े कदम उठाए। हम ये चाह रहे हैं कि ये आरक्षण जो बिल है वो पास हो और महिलाएं भी राजनीति के क्षेत्र में आगे बढ़ें, उन्हें भी मौका मिले कुछ करने का। महिलाएं, सरकार भी जो है वो रोजगार के लिए महिलाओं के लिए कदम उठाए ताकि महिलाएं भी आत्मनिर्भर हो सकें।
धन्यवाद।
महिलाओं के बारे में यह कहना चाहती हूँ कि आए दिन महिलाओं के साथ मतलब दुर्घटनाएं हो रही हैं, तो इनके लिए कठोर कानून बनाए जाएं जिससे कि ये जो हो रहा है महिलाओं के साथ वो खत्म हो जाए। महिला अभी मतलब बहुत परेशान है, ये आए दिन की जो हो रही है, बच्चियों को, छोटी छोटी बच्चियों का अपहरण करके इस तरह से मर्डर कर देते हैं, और ये बहुत ही गलत है। हमारे देश में ऐसे कठोर कानून बनाए जाएं जो महिलाएं स्वतंत्र हो सकें और आगे से आगे अपनी सहायता दे सकें देश के लिए।
यही बात है। तो भ्रष्टाचार फैला हुआ है, उस भ्रष्टाचार को ख़त्म किया जाए, जिससे कि व्यक्ति को आगे बढ़ने में कोई कमी महसूस नहीं हो। दूसरी बात यह है कि बेरोजगारी जो फैली हुई है, उस बेरोजगारी के लिए कुछ ऐसे धंधे चलाए जाएं या कुछ ऐसी काम चलाए जाएं जिससे कि बेरोजगारी ख़त्म हो जाए। और फिर ये जो पुलवामा में हुआ है, ये बहुत ही गलत हुआ है। इसमें हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान को ऐसा सबक सिखाया जाए जिससे कि पाकिस्तान हमेशा ये याद रखे कि भारत से लड़ना कैसा कठिन पड़ेगा। और आरक्षण वाली बात यह है कि महिलाओं को हर क्षेत्र में कम से कम इतना तो दिया जाए कि वो हर क्षेत्र में आगे निकल सके।
तो देखा आपने किस तरह से महिलाओं को देश की सरकार से उम्मीदें हैं। हालांकि कुछ हद तक महिलाएं मोदी सरकार से खुश भी हैं और कुछ नाराज़ भी नजर आई। बहरहाल मोदी सरकार के बारे में क्या होने वाला है भविष्य में, ये कहना जल्दबाजी होगी, लेकिन देखना होगा कि 135 करोड़ लोगों को संतुष्ट करने के लिए कोई भी पार्टी किस तरह की रणनीति लेकर चुनावी मैदान में दस्तक देगी। आज के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार।